ओम जय कृष्णाय नमः। जगतारक है आए, चरणों में नमो नमः। ओम जय गुरुदेवाय नमः। भक्त वत्सल कृपालु, कृपा है करते, स्वामी कृपा है करते, झोलियां है भरते। ओम जय गुरुदेवाय नमः।
श्रृंगेरपुर है, ऋषि श्रृंगी का जगह है। जो ऋषि श्रृंगी ने यज्ञ किया था और उस यज्ञ से राम की उत्पत्ति हुई थी, उस ऋषि का निवास स्थान उसी श्रृंगी ऋषि के नाम पर श्रृंगेरपुर है, न कि निखादपुर है। इसलिए याज्ञिक पिता भी तो हुए, एक पिता से आशीर्वाद लेकर निकले हैं तो दूसरे पिता से तो भी आशीर्वाद लेना होगा। देखो यह सम्मान है, यह तो बात छिपा दी गई है, लेकिन बात यह है कि एक पिता से, संसारिक पिता से हमने तो आदेश ले लिया है, लेकिन याज्ञिक पिता का भी कुछ अधिकार होता है। इसलिए वे निखाद राज से मिलने के तुरंत बाद चले गए हैं उस श्रृंगी ऋषि के यहाँ। और श्रृंगी ऋषि का भी आश्रम गंगा तट पर ही है। मैं भी गया था उनसे मिलने, पूछा, और राम जाकर दंड प्रणाम किए हैं, सारी बात अयोध्या को कहे हैं। श्रृंगी ऋषि ने उन्हें समझाया है, पुत्र तुम्हारा अभ्युदय शुरू हो गया है। जहां से संकट व्यक्ति का होता है, जो आदमी जितनी समस्याएं में रहता है और उस समस्याएं में धर्म नहीं छोड़ता है और धर्म के साथ जुड़ा रहता है, साधु महात्माओं के साथ जुड़ा रहता है, ऋषियों के साथ जुड़ा रहता है, तो वह समस्याओं से वह चमक करके आज न कल वह परमात्मा स्वरूप हो जाता है, वह विश्व वंदनीय हो जाता है। और देखो आज जो है समस्या तो तुम देख रहे हो, लेकिन कहीं न कहीं यह विश्व वंदनीय होने जा रहे हैं। श्रृंगी ऋषि ने उन्हें बताया, बेटा घबराओ मत, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। देखो जगह जगह एक एक कदम पर राम को आशीर्वाद मिलते जा रहा है। इधर निखाद राज तैयार हो गया है, प्रभु आप चौदह साल यहीं रहिए, हम लोग पूरा तीर धनुष चलाना जानते हैं और चौदह साल हम सैनिक अभियान करेंगे और राक्षसों के खिलाफ हम संघर्ष करेंगे, आप यहीं से केवल हमको निर्देशन दीजिए।
राम कहते हैं कि संभव नहीं है मित्र। देखो राम जो है कभी जात पात नहीं किए हैं। राम निखाद को भरत संभाई कहा है, तुलसी कृत रामायण में भरत संभाई कहा है। भरत को सबसे प्रिय मानते थे, इसलिए उनके बराबर तुलना दिया है, उनके गले से मिला है और उसका सब दिया हुआ प्रसाद रात में पाए हैं। उसी तरह से सबरी से भी मिले हैं, सबरी को भी उन्होंने उनका जूठा भोजन किया है। कभी नहीं वह आर्य धर्म को समझते थे। आर्य धर्म में कोई सब, आर्य का मतलब होता है श्रेष्ठ। यहाँ पर जात पात नहीं होता है, यहाँ ऊंच नीच नहीं होता है, यहाँ घृणा नहीं होता है। और इसमें हमारे ही कुछ चापलूस लोगों ने उसकी मदद किया और उसमें हम लोगों ने जात पात करके एक दूसरे को बांट कर तोड़ कर उनको मदद किए कि मुसलमान भी हमारे यहाँ बारह सौ बरस तक राज किए और दो सौ बरस अंग्रेज भी राज किए, जबकि हमारी इतनी संख्या भी नहीं है। एक एक थप्पड़ यदि मारते, उस समय भारत की आबादी चालीस करोड़ थी और उस समय इंग्लैंड की आबादी पांच करोड़ थी। थप्पड़ भी काफी था ना, और अंग्रेज के भागने के लिए थप्पड़ काफी था, लेकिन यही है डिवाइड एंड रूल। इसलिए राम तो जोड़े हैं, तोड़े नहीं है। जो तोड़ता है वह दानव है, जो जोड़ता है वही देव है। ठीक से तुम समझ लो, राम तोड़ने वाले नहीं है, जोड़ने वाले हैं। कभी नहीं किसी से नहीं। देखो निम्न जात जो तू कहते हो बार बार, और हमारे रामायण में तुम जानते नहीं हो, बहुत घोर मट्ठा किया गया है। तुलसीदास रामायण जानते हो कि तुलसीदास की रामायण जो तुलसी कृत रामायण है वो दो प्रति लिखे थे। पूज्य भी प्रवेद विहीना, यह जो है भदैनी महाराज में आया है यह चौपाई पहले। एक तीसरी रामायण इसे हट कर लिखा गया, वो तीसरी रामायण जो छपी है ठाकुर प्रसाद बुक सेलर, उसमें भी बहुत सारी चौपाइयाँ जो इसमें है वह नहीं है। चौथा रामायण इस सबसे तंग आकर काशी नरेश एक छपवाए थे, चार प्रतियां छपी है, आप लोग नहीं जान। लेकिन गीता प्रेस के रामायण सर्वसाधारण सुलभ होता है, यही चारों तरफ फैला है। चूंकि इसमें बहुत मिलावट हुआ है, नहीं मिलावट होता तो तुलसी कृत रामायण को जलाने का क्या उत्पन्न भाव उत्पन्न होता, इसलिए मिलावट करके भी इतनी सूक्ष्म से मिलावट कर दिया गया। पूजने भी प्रभेद विहीना न पूजिए शूद्र सकल गुण निधाना, इस तरह से अंतर किया गया शूद्र को, और जिससे ये लोग जो हैं हमारे रामायण को जलाने के लिए और मनुवादी कहने लगे, जबकि इसमें शूद्र की पूजा की गई है, सबरी की पूजा की गई है, देखो सबरी की पूजा की गई है, उनका भगवान राम जूठा बैर खाए हैं। और यहाँ पर पहले ही जब प्रथम निकालते हैं तो एक शुद्ध निखात भी मिलता है, इसको भी भरत संभाई कहते हैं। कहाँ इसमें है? कथा तो नहीं बदली है, दोहा चौपाई बदल गई है, जिसे यह हमारे समाज में विखंडित करता है और कुछ लोग इसे जलाने के लिए तत्पर हो जाते हैं। इसलिए आप लोगों को, बुद्धिजीवियों को इस बात को ठीक से समझ लेना चाहिए। राम समाज को तोड़ने वाले नहीं हैं, समाज के विभंजक नहीं हैं, आर्यावर्त को एक छत्र में बांधने वाले हैं, ऊंच नीच सबको एक एक धागे में बांधने वाले हैं, सबको वह भरत संभाई समझाने वाले हैं। राम के लिए सब प्राण प्रिय है और आर्यावर्त का एक एक नागरिक उनके प्राण प्रिय हैं। इसलिए ये कभी ऊंच नीच की भाव, तोड़ की विभंजक की बात नहीं कर सकते हैं। तोड़ की बात जो करता है वह राक्षस है और जो जोड़ की बात करता है वही परमात्मा है। इसलिए राम परमात्मा। तो अब तुम आप लोगों का कुछ मिश्रा जी भाव क्लियर हुआ? तो इसलिए यह रामायण जो है तुलसीकृत रामायण, यह शोध का विषय है। मैं कितने विश्वविद्यालयों में इस रामायण पर लेक्चर दे चुका हूँ, वह मिला नहीं है आज तक। इसलिए पांचवा रामायण भी हम लिखने के लिए सोचे थे, कुछ विद्वानों को बुलाकर आके नहीं, जहाँ जहाँ इस तरह से समाज में विध्वंसक बातें आए हैं उसको तोड़ दो, जोड़ छोड़ दो। उतना ही नहीं, क्षत्रियों में भी आ गया है, सब क्षत्रिय बराबर नहीं है। रघुवंशी मह जहाँ कहाँ होई तहाँ अस बचन न कहीं कोई। देखो क्षत्रियों में भी रघुवंशी को श्रेष्ठ मान दिया गया, यानी इसमें बहुत तोड़ने की बात कर दी गई है। यह बात बड़ा खटक रहा है। राम ऐसा आदर्श बात तोड़े है संभव? जो आदर्श है, मर्यादा का पुरुषोत्तम है, मर्यादा का कहीं उल्लंघन कर सकता है? ऐसा संभव नहीं है। और भारतवासी को कभी वह घृणा से नहीं देख सकता है। भारत भूमि पर जो भी जन्म लिया है वो उसको वह आदर्श समझता है। अब सुबह जब हो गया है, श्रृंगी ऋषि आशीर्वाद दे दिए हैं। श्रृंगी ऋषि के तट से ही नाव पकड़ना है। तुम लोग देखा होगा तट पर ही श्रृंगी ऋषि हैं और निखाद बहुत बड़ी नौका लाया है, सबको बैठाने लगा है, साथ ही अपने साथियों को भी तीर धनुष से अलग अलग नौकाओं में इनकी रक्षा करने के लिए चारों ओर से घेर लिया है। लेकिन कहता है कि प्रभु पहले मैं आपका हाथ पैर तो धो लूं। प्रभु मरम, तो तुम्हारा मरम मैं जानता हूं। <laughs> किसी पत्थर को तू छू देता है नारी बन जाती है, और कहीं मेरे नाव को तू छू दो भी नारी बन गई तो मेरा जीविका कैसे चलेगा। यह बात भावनात्मक है, यह बात भक्तिमय है।
समझा? भावना और भक्ति से भरी हुई है, और भावना की प्रबलता ही भक्ति की प्रारंभ होती है। इसलिए अटपटे शब्द में भक्त कुछ भी बोलने लगता है। और हमारे यहाँ मर्यादा भी है, जब हम हम कोई भी ऋषि महात्मा गुरुजन जब तुम्हारे यहाँ आता है तो उसका हम लोग पैर धोते हैं, आरती उतारते हैं, करता है ना किसी साधु का, महात्मा का, ऋषि का। उस परंपरा के अनुसार वह भी अपने नाव में चढ़ने के पहले गंगा के जल से ही, जिसके पैर से यह सुरसरी निकली है, उसी का सुरसरी का जल लेकर के भगवान राम का, जानकी का पैर धोता है। मरम मैं जाना, यह निखाद ही कहता है कि तुम्हारा मरम मैं जान रहा हूं। कोई ऋषि नहीं कह सका। सुना है कोई ऋषि रात दिन जो तपस्या कर रहा है, ध्यान धारणा कर रहा है, ऋषि कोई नहीं कहा कि तुम्हारा मरम मैं जानता हूं, लेकिन निखाद कह दे कि मैं तुम्हारा मरम तो जानता हूं, तुम लीला कर रहे, तुम कौन हो मैं पहचान लिया। निखाद की आंखें पहचान ली। भले साधु महात्माओं को पहचाने या ना पहचाने, लेकिन निखाद पहचान लिया। फिर निखाद कैसे? वह छोटा है, सबरी की आंखें पहचान ली। जिसकी आंखें उस परम पुरुष को पहचान लेती है वही श्रेष्ठ है, जिसकी आंखें देखते हुए भी नहीं पहचानती है वही निम्न है। तुम लोग इस बात को समझ लो। अब वहां पर से जब राम चलने लगते हैं तब त्रिवेणी संगम पर आते हैं। त्रिवेणी संगम पर आकर के वह स्नान करते हैं। सीता जी पूजा करती है और कहती है, हे गंगा, तू मेरी पूर्वजों के द्वारा लाई गई हो, इसलिए तुम मेरी पूर्वज भी हो, माँ भी हो। अक्सर औरतें मनौती मानती है, तुम लोग भी मानती है। उस पृथ्वी से निकली हुई जगत जननी भी है जानकी, लेकिन यह अपनी इस बात को नहीं कहती है। कहती है कि तुम्हारे पूर्वज की हो, तुम मेरी माँ भी हो, इसलिए तुमसे मैं यह कहती हूँ, पुनः उधर से कुशल क्षेम से लौट आऊंगी, तुम्हारा दर्शन करूंगी। और गंगा, अब मैं दक्षिणायन की यात्रा कर रही हूँ। राम उत्तर से दक्षिण की यात्रा किए हैं, कृष्ण पश्चिम से पूरब की यात्रा किए हैं। दक्षिण से उत्तर से दक्षिण की यात्रा करना, उत्तर है ना, आप उत्तरायण हो, आपका सिर उत्तर है। हमने जो दिवास्त्र दिव्यास्त्र दिया है, सीक्रेट साइंस में जो दिया है, वह एनर्जी उत्तर से ही दक्षिण की तरफ गमन करती है, सहस्त्रार से मूलाधार चक्र के लिए गमन करती है। राम उसी परंपरा में उत्तर हैं और उत्तर से दक्षिण की यात्रा कर रहे हैं, मूलाधार चक्र की तरफ जा रहे हैं, निम्नतम भाग की तरफ जा रहे हैं। और जहाँ जहाँ जा रहे हैं, जहाँ ऋषि हैं, समझो वही तुम्हारे शरीर का अंदर का चक्र भी है, और उन चक्र रूपी ऋषियों के यहाँ रुकते जा रहे हैं। इसको तुम अपने अंदर भी घटना को घटा सकता है।
यह वहां से स्नान करने के पूर्व बाद, यह नहीं कि पहले ऋषि के आश्रम में चले गए, अब कहे कि हाँ भारद्वाज जी आपके यहाँ आ गए हैं, हमारे जरा बाथरूम का प्रबंध करो, स्नान का तैयार करो। तुम तो यही कहते हो ना, गुरु जी जरा बाथरूम जाएंगे। देखो राम हरदम मर्यादित हैं, ऋषि के यहाँ जाना है, स्नान स्नान करके जाते हैं, दर्शन बिना स्नान किसे करेंगे। इसलिए त्रिवेणी संगम पर राम लक्ष्मण जानकी सब स्नान करके, और निखाद भी है साथ ही, कुछ निखाद के, निखाद राज के कुछ गण भी हैं जो भगवान राम के अस्त्र शस्त्र को ढो रहे हैं। मेरा राम जो गया उसके साथ अस्त्र शस्त्र जा रहा है, युद्ध के सामान सब जा रहे हैं, साथ साथ ढोया जा रहा है, देवास्त्र दिव्यास्त्र ढोए जा रहे हैं, मिसाइल से सब साथ जा रहे हैं। क्योंकि देखो यह खेल करने नहीं जा रहे हैं, यह अराक्षसों का नाश करना भी है, तो केवल बात से नहीं होगा, इसलिए सब मिसाइल भी साथ साथ चल रहा है, इस अस्त्र शस्त्र चल रहा है, जिसको अब देख लिया निखाद राज, इसलिए इसके गण ढोए जा रहे हैं। भारद्वाज ऋषि के आश्रम में जब पहुंचते हैं तो देखो भारद्वाज के पहुंचते हैं, तब प्रभु भारद्वाज पही आए, करत दंडवत मुनि उरलाए, मुनि मन मोदन कछु कही जाई, ब्रह्मानंद रास जनुपाई। देखो मालूम होता कि भारद्वाज पहले से इंतजार कर रहे थे, और जैसे ही भारद्वाज ऋषि के यहाँ आए, दंडवत करते हैं, प्रणाम करते हैं, अपने मर्यादा में भगवान राम उन्हें दंड प्रणाम करते हैं। दंडवत शब्द आया है, दंडवत का मतलब गुड मॉर्निंग नहीं या मुनिवर प्रणाम नहीं, दंडवत दंड के तरह गिर गए हैं, दंडवत कहा गया है। यह मर्यादा है, राम जानते हैं कि राम है, लेकिन मुनि को दंडवत करते हैं। तुलसीदास ने दंडवत शब्द का प्रयोग किया है, यानी दंड दंड के समान उस भारद्वाज ऋषि के सामने गिर गए हैं। लेकिन भारद्वाज मुनि के देखो कितनी बड़प्पन है, वह भी उठ करके राम को तुरंत उठाकर अपने हृदय में लगा लेते हैं। और हृदय में लगाते ही तुम जानते हो, एक राम का का हृदय से लगाना, राम की ऊर्जा स्वतः जो है, इसकी हमने सीक्रेट साइंस में हगिंग थेरेपी दिया है। जैसे कोई भी महापुरुष तुमको जब कोई रोग ठीक नहीं हो रहा है तो कोई महापुरुष तुमको अंक में भर लेता है, तो स्वतः उसकी सारी एनर्जी टॉप टू बटम निकाल करके उस व्यक्ति में प्रवेश कर जाती है और वह कठिन से कठिन रोगों से मुक्त हो जाता है। एक यह थेरेपी हमने दिया है और यह अभी यही हुआ हो रहा है। जब मुनिवर ने उन्हें हृदय में लगाया है, अंक में भरा है, तो राम से ऊर्जा निकल करके इस ऋषि में, और ऋषि यह कह रहे हैं भारद्वाज कि मालूम होता है कि ये ब्रह्मानंद में चले गए। ब्रह्मानंद रास जनुपाई, ब्रह्मानंद यानी समाधि में चले गए, अत्यंत विह्वल हो गए, प्रसन्न हो गए और समझ गए कि यह राम साधारण नहीं है, यह राम है, अवतार है, मर्यादा पुरुषोत्तम आ गया है। और इसके मिलते ही यह समाधि में चले गए। देखो, एक दूसरे से जो मिलते हैं वो मिलते ही अनुभव करते हैं। जब सज्जन एक दूसरे से मिलता है तो प्रसन्न हो जाता है, दुर्जन जब मिलते हैं एक दूसरे से तो कष्ट होने लगता है। दोनों को मिलने में तो होता ही है कुछ ना कुछ। वाल्मीकि रामायण में भी कहा गया है, भारद्वाज कहते हैं, हे राम, मैं बहुत समय से तुम्हारे आगमन की प्रतीक्षा कर रहा था, बहुत समय से तुम्हारे आगमन की प्रतीक्षा कर रहा था। उनको भी मालूम था कि आने की यात्रा इधर से आएंगे, यहीं से यात्रा शुरू होगी। अब राम रात्रि भर मुनि के आश्रम में रहे। भारद्वाज मुनि से वार्तालाप हुआ, दिशा निर्देश दिया गया और इसके बाद सुबह होते ही कहे कि प्रभु मुझे आदेश दीजिए, मैं आगे यात्रा प्रारंभ करूं। तो इन्होंने अपने शिष्यों को साथ लगा दिया, यहां से निखात लौट गया। देखिए, चेन चिन्ह बनते गया, इसको इस तरह से भी सोचो, चेन बनते गया। यहां से निखात को लौटा दिए गणों को, और यहां से भारद्वाज ऋषि के जो ब्रह्मचारी हैं, विद्यार्थी हैं, सन्यासी हैं, उनको लेकर चल दिए। ब्रह्मचारी गण इनके अस्त्र शस्त्रों को लेकर चल दिए। और ये कहे कि यहां से जमुना के उस पार कुछ ही दूरी पर वाल्मीकि का आश्रम है। वही वाल्मीकि ऋषि जो इनका संविधान लिख चुके हैं, वाल्मीकि रामायण लिखा जा चुका है, और ये अब वहां पहुंच लिए, इसलिए कि वाल्मीकि ऋषि का आश्रम है, वहां पर आप पहुंचिए। और इनके कुछ देर मुनिवर यह भी पहुंचाने के लिए गए, और इनके शिष्य सन्यासी ब्रह्मचारी लोग बहुत साथ साथ चल रहे हैं। जब वहां पहुंचे हैं तो देखते हैं कि देखत बैन सरसैल सुहाए, वाल्मीकि आश्रम पहुआए, राम देख मुनि मुनि बासु सुहाना, सूर्य गिरि कानन जलुपाना। बहुत खुश हुए कि बड़ा विचित्र आश्रम, बड़ा इस कानन में अच्छा बनाया गया है। तब तक से ये सोच ही रहे हैं, तब तक से पांच सन्यासी आए और राम को प्रणाम करके कहे, हे प्रभु आपका आगमन हो गया है, चलिए हमारे वाल्मीकि ऋषि भी आपके लिए आगमन का इंतजार कर रहे हैं। लक्ष्मण कहता है, भैया इस जंगल में रहने वाले लोगों को कैसे पता चल जाता है कि हम लोग आ रहे हैं?
मोबाइल फोन है? <laughs> तुम लोग तो मोबाइल फोन के जमाना आ गए, उस समय तो मोबाइल फोन भी नहीं था, बी एस एन एल का भी फोन नहीं था। इस पर आश्चर्य करते हैं लक्ष्मण जी कि भैया कैसे ये पता चल जाता है कि हम लोग आ रहे हैं। राम कहते हैं भाई भैया चलकर उस ऋषि से ही पूछो, वही बताएंगे कैसे इन्हें आग पता चल जाता है।